हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम ट्वेल्थ जनवरी को हुए CTET twenty twenty one paper one के फुल थर्टी क्वेश्चंस CDP के कंप्लीट करेंगे। आपका पहला क्वेश्चन आया था असर्शन एंड रीज़न वाला, तो आपका अभिकथन दिया गया था, रूमी 18 महीने में दो शब्द का उच्चारण कर सकती है, जबकि पूजा ने 24 महीने में ऐसा किया, इसलिए पूजा निश्चित रूप से विकास में देरी कर रही है। कारण दिया गया था, विकासात्मक माइलस्टोन बच्चों के लिए निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए सटीक आयु की सटीक भविष्यवाणी करते हैं। तो आपका पहले का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, दोनों ए और आर गलत हैं। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, middle childhood refers to the period from, मध्य बाल्यावस्था से तात्पर्य है। तो आपका सेकंड का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, छः से ग्यारह वर्ष। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, a five year old child can, पाँच साल का बच्चा कर सकता है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। लक्ष्य निर्देशित व्यवहार शुरू करें और प्रतीकात्मक खेल में संलग्न हो। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, डैश बच्चों के प्राथमिक समाजीकरण के लिए जिम्मेदार है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, परिवार। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, पियाजियन सिद्धांत में वह प्रक्रिया जिसमें एक बच्चा नए अनुभव को समझने के लिए अपने स्मी-, अपने स्कीमा को रूपांतरित और संशोधित करता है कहलाती है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आवास, अकोमोडेशन। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, अप्सा एक आलू की चिप पकड़ती है और कहती है तितली। जीन पियाजे के अनुसार इस प्रक्रिया का प्रतीकात्मक विचार किसकी विशेषता है? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पूर्व संचालन चरण, प्री ऑपरेशनल स्टेज। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, लेव विगोत्स्की बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने में किन कारकों को महत्वपूर्ण मानते हैं? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, फर्स्ट एंड सेकंड, भाषा और संस्कृति। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, लेव विगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत शिक्षण अधिगम पर बल देता है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सहकर्मी बातचीत और मचान। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, बाल केंद्रित कक्षा में शिक्षक की भूमिका होती है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सीखने को बढ़ावा देने के लिए एक सहयोगी कक्षा का लोकाचार बनाएं।
आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत में सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास के चरण को रेखांकित करने वाले तर्क की पहचान करें। तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। कानून और नियम मानवीय उद्देश्यों को आगे बढ़ाने आगे बढ़ाने के लिए लचीले साधन हैं। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि के सिद्धांत में डैश बुद्धि पर उच्च व्यक्ति आसानी से अमूर्त तर्क में संलग्न हो सकते हैं और समस्याओं को हल करने के लिए प्रतीकों में हेरफेर कर सकते हैं। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, तार्किक गणितीय, लॉजिको मैथमेटिकल। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, भारत में अधिकांश कक्षाएं बहुभाषी हैं और इसे शिक्षक द्वारा डैश के रूप में देखा जाना चाहिए। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, एक संसाधन। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक हमेशा लड़कों को फर्नीचर को हिलाने जैसे कार्य करने के लिए कहता है और लड़कियों को कक्षा को साफ सुथरा रखने के लिए। यह धारणा उचित नहीं है क्योंकि यह एक उदाहरण है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, लिंग स्टीरियोटाइप, ये आपके जेंडर बायस को शो करता है। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, आकलन के संदर्भ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का प्रस्ताव है। तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, विश्लेषण और आलोचनात्मक सोच जैसे उच्च क्रम के कौशल का परीक्षण। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, अपनी कक्षा में व्यक्तिगत मतभेदों को प्रभावी ढंग से दूर करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पहचाने की मतभेद घाटे नहीं हैं। Recognise that differences are not deficits. आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, इंक्लूसिव एजुकेशन रिक्वायर्स, समावेशी शिक्षा की आवश्यकता है। तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, प्रवाहकीय सीखने का माहौल, कंडक्टिव लर्निंग इन्वायरमेंट। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, attention deficit hyper activity disorder से पीड़ित छात्रों की पहचान उनके सामने वाली चुनौतियों से की जा सकती है। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दूसरा, किसी दिए गए कार्य को लंबे समय तक जारी रखना। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, पढ़ने में सीखने में पढ़ने में सीखने में कठिनाई वाले छात्रों के सफल समावेश की आवश्यकता है। तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, भाषा विषयों से उचित छूट। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, उपकरणों और सहायक प्रौद्योगिकी तथा पहुंच को अनुकूलित करने में करने से निम्नलिखित को शामिल करने में मदद मिलेगी। तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ।
दृष्टि की हानि वाले छात्र, attention deficit hyper active disorder वाले छात्र, सेलेब्रल पाल्सी वाले छात्र, असाधारण प्रतिभा वाले छात्र। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, निर्दिष्ट विकलांगता वाले छात्रों को शामिल करने के लिए उपयुक्त आवास रणनीति रणनीति का निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल खाता है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। भाषण हानि, धैर्य दिखाएं और प्रतिक्रिया देने के लिए पर्याप्त समय दें। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, लर्निंग इज इफेक्टिव व्हेन, सीखना तब प्रभावी होता है जब। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। छात्रों को अपने स्वयं के सीखने के लक्ष्य निर्धारित करने के अवसर दिए जाते हैं। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, constructivist approach of teaching learning, शिक्षण अधिगम का रचनावादी दृष्टिकोण है। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अधिगम को अर्थ निर्माण की प्रक्रिया के रूप में देखता है। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, एनईपी 2020 proposes a shift towards, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की ओर बदलाव का प्रस्ताव है। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सीखना, लर्निंग टू लर्न। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, अनुप्रयोग विश्लेषण और संश्लेषण इसके उदाहरण हैं। तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उच्च क्रम सोच कौशल, हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, छात्रों द्वारा किए गए वैकल्पिक विश्वासों को संबोधित करने के लिए के लिए महत्वपूर्ण है। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा। ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न करें जहाँ छात्रों द्वारा किए गए वैकल्पिक विश्वासों को व्यक्त किया जा सके। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following should be promoted by a teacher, निम्नलिखित में से किसे एक शिक्षक द्वारा पदोन्नत किया जाना चाहिए। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, दृष्टिकोण उन्मुख महारत लक्ष्य, अप्रोच ओरिएंटेड मास्टरी गोल्स। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों के बीच डैश की भावना पैदा करनी चाहिए। तो ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, संबंधित, बिलोंगिंग। आपका twenty eighth question assertion and reason वाला आया था, तो आपका अभिकथन दिया गया था, शिक्षकों को ऐसे प्रश्न पूछने चाहिए जो छात्रों को उनसे जो सीखने की अपेक्षा की जाती है और जो वे पहले से जानते हैं के सम, के बीच संबंध स्थापित करने में सुविधा प्रदान करते हैं। कारण दिया गया था, पूर्व ज्ञान नई अवधारणाओं को सीखने में कोई भूमिका नहीं निभाता है। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ए सच है लेकिन आर गलत है।
आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन प्रेरणा के स्रोत और प्रेरणा के प्रकार का सही सुमेलित युग्म है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, रुचि आंतरिक प्रेरणा। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, for effective learning to take place what should be the starting points for instruction. प्रभावी अधिगम के लिए निर्देश के लिए प्रारंभिक बिंदु क्या होना चाहिए? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बच्चों का सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ, चिल्ड्रन सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट। तो दोस्तों आज हम लोगों ने ट्वेल्थ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper one के फुल थर्टी क्वेश्चंस CDP के कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching the video.